शत्रु संपत्ति के मामले में अब्दुल्ला की जमानत पर नौ को सुनवाई। जनपद रामपुर में सांसद आजम खां के पुत्र अब्दुल्ला आजम की जमानत की अर्जी पर अगली सुनवाई अब 9 फरवरी को होगी। शत्रु संपत्ति को वक्फ में दर्ज कर जमीन को जौहर यूनिवर्सिटी में शामिल करने के आरोप में दर्ज मुकदमे में अब्दुल्ला आजम की जमानत पर सुनवाई थी। अभियोजन की ओर से कोर्ट में समय मांग लिया गया है। कोर्ट ने सुनवाई की अगली तिथि 9 फरवरी निर्धारित की है। अब्दुल्ला आजम पर अजीमनगर थाने में शत्रु संपत्ति की जमीन को वक्फ में दर्ज कराकर जौहर यूनिवर्सिटी के परिसर में शामिल कर लेने के आरोप में मुकदमा दर्ज हुआ था। मुकदमे में सांसद आजम खां, विधायक तंजीम फातिमा सहित अन्य कई लोग आरोपी हैं। इस मामले में खराब स्वास्थ्य के आधार पर तंजीम फातिमा की जमानत हो चुकी है। मुकदमे में अब्दुल्ला आजम की जमानत की याचिका भी एमपी एमएलए कोर्ट में लगाई गई थी। सुनवाई के दौरान अभियोजन की ओर से एडीजीसी अरुण प्रकाश सक्सेना ने कोर्ट से समय मांग लिया है। कोर्ट ने अगली तिथि 9 फरवरी निर्धारित की है। एडीजीसी ने बताया कि अब्दुल्ला आजम की जमानत अर्जी पर अगली सुनवाई 9 फरवरी को होगी। तंजीम फातिमा ने गांधी समाधि के सौंदर्यीकरण की लौटाई फाइल। वहीं जनपद रामपुर में सांसद आजम खां की पत्नी शहर विधायक डॉक्टर तंजीम फातिमा ने गांधी समाधि के सौंदर्यीकरण की फाइल लौटा दी है। उनका कहना है कि गांधी समाधि का पहले ही बहुत सौंदर्यीकरण हो चुका है, इसलिए अब इसके सौंदर्यीकरण की आवश्यकता नहीं है। प्रदेश सरकार ने गांधी समाधि को पर्यटन स्थल बनाने के लिए सौंदर्यीकरण की योजना तैयार की थी। इसके लिए विधायक की सहमति जरूरी थी। जिलाधिकारी अंजनी कुमार सिंह ने बताया कि नगर पालिका के अधिशासी अधिकारी इंदुशेखर मिश्रा के जरिए विधायक के पास फाइल भिजवाई गई। तब विधायक ने फाइल रख ली और फिर ये कहकर लौटा दी कि गांधी समाधि के सौंदर्यीकरण की जरूरत नहीं है, पहले ही बहुत सौंदर्यीकरण हो चुका है। सपा शासनकाल में करीब 26 करोड़ की लागत से इसका सौंदर्यीकरण किया गया था। इसके आसपास दो आलीशान गेट बनाए गए थे। प्रदेश सरकार अब इसे पर्यटन स्थल के रूप में विकसित करना चाहती है। इसके लिए अब यहाँ पर्यटन विकास के कार्य कराए जाने हैं। इस पर सत्ताईस लाख पैंसठ हजार रुपये खर्च होंगे। सरकार ने इस काम के लिए क्षेत्र के विधायक की सहमति लेने को कहा। जिलाधिकारी ने बताया कि सरकार ने प्रत्येक विधानसभा क्षेत्र में एक एक पर्यटन केंद्र बनाने के आदेश दिए हैं। नवाबी दौर में भमरौआ में बने श्री पातालेश्वर शिव मंदिर पर उनतालीस लाख पचपन हजार की लागत से पर्यटन विकास कार्य होंगे। शाहबाद में लक्खीबाग में बने मंदिर पर अड़तालीस लाख छः हजार रुपये, रठौंडे के शिव मंदिर पर उनचास लाख छिहत्तर हजार, स्वार के प्राचीन सैनी दुर्गा मंदिर के पर्यटन विकास पर छियालीस लाख चौरासी हजार रुपये खर्च होंगे। कृषि कानूनों के विरोध में 6 फरवरी को चक्का जाम करेंगे किसान। वहीं जनपद रामपुर में कृषि कानून के विरोध में भारतीय किसान यूनियन टिकैत के कार्यकर्ता 6 फरवरी को चक्का जाम करेंगे। जिला अध्यक्ष हसीब अहमद ने बताया कि इस संबंध में उन्हें राष्ट्रीय प्रवक्ता राकेश टिकैत ने फोन पर जानकारी दी है। इसके बाद उन्होंने फोन कर सभी कार्यकर्ताओं को इस संबंध में जानकारी दी। पदाधिकारियों को तहसील व ब्लॉक स्तर पर इसकी ज़िम्मेदारी सौंपी दी, दी गई है। जिला अध्यक्ष के निर्देश पर कार्यालय पर पंचायत बुलाकर जिला संगठन मंत्री हरिलाल ने इस संबंध में कार्यकर्ताओं को जानकारी दी। पहाड़ी गेट स्थित बड़ौदा स्वरोजगार विकास संस्थान आरसेटी में राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन के अंतर्गत मिशन एक ग्राम पंचायत एक बीसी में 40 बीसी सखियों के लिए छह दिवसीय प्रशिक्षण कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। वहीं जनपद रामपुर में कार्यक्रम का शुभारंभ जिलाधिकारी अनंजय कुमार सिंह ने दीप प्रज्वलित कर किया। इस दौरान प्रशिक्षणार्थियों को संबोधित करते हुए जिलाधिकारी ने बीसी के दायित्व को समझाते हुए कहा कि सबसे पहले उन्हें लोगों को अपने काम के आधार पर जनता का भरोसा जीतना होगा। बैंक से संबंधित कोई भी बात हो तो बैंक में जाकर पूरी तरह से जानकारी प्राप्त करें, जरूरी दस्तावेज की लिस्ट बनाकर रखें। आज के दौर में साइबर क्राइम बहुत बढ़ गया है, जिसे रोकने और सावधानियों के बारे में लोगों में जागरूकता पैदा करें। लोगों को पैसे का सदुपयोग करने की सलाह दें और सरकारी योजनाओं से जुड़ने के लिए प्रेरित करें। बैंक से ऋण लेने वाले लोगों को सलाह दें कि गैर ज़रूरी काम के लिए कर्ज ना लें, बल्कि ऐसे काम के लिए ऋण लें जिससे ज़्यादा आमदनी हो सके। उन्होंने कहा कि ग्रामीण अंचलों में लोगों को बैंक से जोड़ने के लिए प्रोत्साहित करें तथा साथ ही छोटी छोटी बचत के लिए लोगों को प्रेरित करें। साथ ही कहा कि सभी लोग सावधानी से काम करें और अपने दायित्वों का निर्वहन करें, जिससे भविष्य में और भी रोजगार के अवसर मिल सकें। उसके बाद जिलाधिकारी ने संस्थान में चल रहे तीस दिवसीय ब्यूटी पार्लर प्रबंधन प्रशिक्षण कार्यक्रम का भी निरीक्षण किया तथा प्रशिक्षणार्थियों को संबोधित करते हुए कहा कि ब्यूटी पार्लर को केवल मेकअप आदि तक सीमित न रखकर नई सुविधाओं जैसे home delivery service, beauty and body wellness and care आदि को भी समाहित करें। पारंपरिक तरीकों जैसे हाउस, आया, दाई आदि कार्यों को अपनाकर काम को ऊंचाई तक ले जा सकते हैं, क्योंकि जितना बेहतर काम हाथ से कर सकते हैं उतनी अच्छी तरह से मशीनें काम नहीं कर सकती। जलकर एवं गृहकर वसूली के लिए शिविर का आयोजन कल से। वहीं जनपद रामपुर में नगर पालिका के गृहकर, जलकर, दुकान किराया आदि को वसूली व साफ सफाई, निर्माण, पेयजल व्यवस्था, पथ प्रकाश व्यवस्था आदि से संबंधित समस्याओं के निराकरण के लिए पालिका द्वारा कैंपों का आयोजन किया जा रहा है। अधिशासी अधिकारी डॉक्टर इंदु शेखर मिश्रा ने बताया कि पाँच फरवरी को आदर्श कॉलोनी रामलीला मैदान में, छः फरवरी को ज्वालानगर पानी की टंकी, सात फरवरी को एल आई सी चौराहा, आठ फरवरी को नूर महल पार्क, नौ फरवरी को निकट खजान खां का चौराहा, दस फरवरी को निकट बुढ़िया की दुकान, ग्यारह फरवरी को होलीवाला चौराहा छिपियान, बारह फरवरी को हरी हर मंदिर के पास, तेरह फरवरी को दुम्हेला रोड डॉक्टर इस्माइल के मतब के पास, चौदह फरवरी को शुतरखाना चौराहा, पंद्रह फरवरी को हामिद गेट चौराहा, सोलह फरवरी को मिश्रगंज चौराहा एवं सत्रह फरवरी को मिलक कॉलोनी में कैंप का आयोजन किया जाएगा। कैंप प्रातः दस बजे से दोपहर दो बजे तक लगेगा। इनमें नगर अभियंता, निर्माण, मुख्य खाद्य एवं सफाई निरीक्षक, संबंधित खाद्य एवं सफाई निरीक्षक, पथ प्रकाश, निर्माण, गृह कर, जलकर आदि समस्याओं का समाधान किया जाएगा।